आज सुप्रीम कोर्ट में EVM VVPAT की 100 परसेंट पर्चियों के मिलान की सुनवाई के दौरान बवाल मच गया। आपको बता दें, जब जस्टिस खन्ना ने VVPAT को लेकर चुनाव आयोग की तरफ से पेश हुए वकील से सवाल किए तो उस वकील की बोलती ही बंद हो गई। इस पर जस्टिस खन्ना ने कहा कि आज चुप रहने से काम नहीं चलेगा, आज तो जवाब देना ही होगा और अगर आप जवाब नहीं दे सकते हैं तो चुनाव आयोग से जाकर उस अधिकारी को बुलाकर लाइए जो कि EVM और VVPAT के सवालों पर जवाब दे सकता है। तो सुप्रीम कोर्ट में ऐसा पहली बार हुआ होगा कि जस्टिस ने वकील को आदेश किया होगा कि उस चुनाव अधिकारी को बुलाकर लेकर आओ जो जवाब दे सकता है, जो कि सुप्रीम कोर्ट में मौजूद ही नहीं था, उसको तत्काल प्रभाव से सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई में बुलाया गया है। तो सुप्रीम कोर्ट में क्या हुआ है, जस्टिस खन्ना के किन सवालों ने बवाल मचा दिया है? EVM VVPAT पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला 18 अप्रैल को पीठ ने फैसला सुरक्षित रख लिया था। तो जैसा कि आप जानते हैं कि पिछली सुनवाई में सुप्रीम कोर्ट ने जब EVM और VVPAT की पर्चियों के 100 परसेंट मिलान को लेकर सुनवाई की तो उस दौरान सुनवाई के बाद अपना फैसला सुरक्षित रख लिया था। आज यानी कि 24 अप्रैल को उम्मीद ये की जा रही थी कि फैसला तुरंत निकलकर सामने आ जाएगा, लेकिन फैसला नहीं सुनाया गया। आपको बता दें, दलीलें पेश की जाने लगी। सुप्रीम कोर्ट में जस्टिस खन्ना सवाल करने लगे और जैसे ही सवाल होने लगे चुनाव आयोग का अधिकारी सकपका गया, क्योंकि उसे तो उम्मीद ही नहीं थी। उसे लग रहा था कि आज डायरेक्ट फैसला निकलकर सामने आएगा, लेकिन फैसला नहीं आया, सवाल जवाब हुए हैं। और क्या सवाल जवाब हुए हैं, कैसे वकील की बोलती बंद हो गई है, वो मैं आपको बताती हूं। देखिए, सबसे पहले इसमें खबर में लिखा है कि VVPAT से निकली पर्ची वोटर को क्यों नहीं दी जा सकती, इसमें बहुत बड़ा रिस्क है, दुरुपयोग हो सकता है। चुनाव आयोग यानी चुनाव आयोग के वकील ने कहा कि इसका दुरुपयोग हो सकता है, इसका गलत इस्तेमाल किया जा सकता है, इसलिए VVPAT से जो पर्चियां निकलती हैं वो हम वोटर्स को नहीं दे सकते हैं। अब यहां पर यह भी सवाल खड़ा होता है कि आखिर वोटर उस पर्ची का गलत इस्तेमाल आखिर कैसे कर सकता है? वोट डालेगा, पर्ची मिलेगी, पर्ची अपने पास रख लेगा, अब उस पर्ची का क्या गलत इस्तेमाल हो सकता है, इस पर चुनाव आयोग जवाब नहीं दे पाया। और जहां जवाब नहीं दे पाया वहीं पर प्रशांत भूषण ने एक और सवाल किया। देखिए, भास्कर की खबर में लिखा है कि EVM में छेड़छाड़ हो सकती है, मतदाता को पर्ची कटती और बॉक्स में गिरती हुई दिखनी चाहिए। VVPAT पर्चियों की गिनती बहुत ज्यादा नहीं होती, ये मतदाताओं के विश्वास का सवाल है, तो विश्वास होना ज्यादा जरूरी है। ये जरूरी नहीं है कि आप जल्दी रिजल्ट अनाउंस कर देते हैं, इसलिए पर्ची कटती हुई नीचे गिरती हुई दिखनी चाहिए। मान लीजिए अगर आप हाथ में नहीं देना चाह रहे हैं तो जो सात सेकंड के लिए लाइट जलाते हैं उसको और देर के लिए जला दीजिए। इससे मतदाता को यह दिखाई देने लगेगा कि उसने जिसको वोट दिया है उस पर पर्ची प्रिंट हुई है और पर्ची कट कर नीचे कटी है, गिर गई है। क्योंकि प्रशांत भूषण का सवाल यह है कि जिस तरीके से सात सेकंड की लाइट जलाकर पर्ची दिखाई जाती है, इसमें ये लोग बार बार पर्चियां नहीं छापते हैं, एक ही पर्ची को बार बार दिखाते हैं, जिससे धांधली हो रही है और वोटर्स को बेवकूफ बनाया जा रहा है। इस पर चुनाव आयोग के वकील मनिंदर सिंह ने क्या कहा, सुनेगा। देखिए, इसमें लिखा है कि EVM स्टैंड अलोन मशीनें हैं, इनमें छेड़छाड़ नहीं हो सकती, VVPAT को दोबारा डिजाइन करने की जरूरत नहीं है, मैनुअल काउंटिंग में गलतियों से इनकार नहीं किया जा सकता है।